Types of matrix, तो एक एक करके हम हम टाइप्स ऑफ मैट्रिक्स डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहली जो टाइप ऑफ मैट्रिक्स है वो है हमारी रो मैट्रिक्स। सबसे पहली रो मैट्रिक्स। अब ये रो मैट्रिक्स क्या है? रो मैट्रिक्स सिंपल सी बात है जिसकी केवल एक रो हो, नंबर ऑफ कॉलम्स कितने भी हो सकते हैं। जैसे कि हमने कोई मैट्रिक्स बनाई है वन टू से माइनस वन से जीरो, तो आप देख सकते हैं इस मैट्रिक्स के अंदर रो केवल एक है और नंबर ऑफ कॉलम्स इसमें फोर है, यानी कि इसका ऑर्डर जो है वन बाय फोर है। रो वन ही होनी चाहिए, नंबर ऑफ कॉलम्स कितने भी हों, ऐसी मैट्रिक्स को रो मैट्रिक्स कहते हैं। तो इसका जो है फार्मूला लिख देते हैं। तो फार्मूला क्या है, A equals to कोई मैट्रिक्स जिसमें A one J one J उसके एलिमेंट्स होंगे, ये वन रहेगा और उसका जो ऑर्डर है वो हमेशा वन बाय एन रहेगा। ठीक है, तो ये इसका फार्मूला हो गया रो मैट्रिक्स के लिए। अब बात करते हैं दूसरी, जैसे रो है वैसे ही कॉलम मैट्रिक्स भी हो सकती है। कॉलम मैट्रिक्स, इसमें कॉलम केवल एक होगा। एग्जाम्पल के तौर पे जैसे कि ये माइनस वन जीरो वन, तो इसमें देख सकते हैं कॉलम केवल एक है और रो इसमें तीन है, एक दो तीन, तो थ्री बाय वन इसका ऑर्डर हो गया। अब इसका भी फॉर्मूला लिख देते हैं। सपोज कीजिए ये कोई बी मैट्रिक्स है, इसमें एलिमेंट्स बी से डिनोट किए गए हैं, तो आई और यहां पर वन, और ऑर्डर इसका क्या रहेगा हमारा m by one.
M N two
तो ये इसका फॉर्मूला हो गया जी कॉलम मैट्रिक्स के लिए। इसके बाद हमारी आती है square matrix, third square matrix. जैसे कि वैसे हमारी मैट्रिक्स एक तरह से रेक्टेंगुलर शेप होती है, ऑर्डर में देखते हैं कि डायमेंशंस आपकी टू बाय थ्री है या थ्री बाय टू है। स्क्वायर मैट्रिक्स के अंदर नंबर ऑफ रोज और नंबर ऑफ कॉलम्स बराबर होंगे, ये है मेन बात। कहने का मतलब ये है नंबर of rows is equals to number of columns. ये आपको याद रखना है, स्क्वायर मैट्रिक्स के अंदर number of rows number of columns equal होंगे। तो एग्जाम्पल ले लेते हैं कोई,
One zero zero.
जैसे कि one two zero minus one, देख सकते हैं टू बाई टू है। अच्छा, वन बाय वन भी हो सकता है ये, जैसे वन कोई वन बाय वन, ये भी एक मैट्रिक्स है जिसके वन रो है और वन कॉलम है। वन बाय वन वाली को आप स्क्वायर मैट्रिक्स भी बोल सकते हैं, कॉलम मैट्रिक्स भी बोल सकते हैं और रो मैट्रिक्स भी बोल सकते हैं, याद रहे, ठीक है। अब बात करते हैं नल मैट्रिक्स की। नल मैट्रिक्स, नल मैट्रिक्स में सभी एलिमेंट्स जीरो होते हैं, इसको हम जीरो मैट्रिक्स भी बोलते हैं। सभी एलिमेंट्स जीरो हैं, जैसे कि जीरो जीरो जीरो, ये आपकी वन बाय थ्री की है। ऐसे ही जैसे कि हमने zero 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 zero, ये आपकी टू बाय थ्री है। अच्छा, कई बार क्या होता है, इसको हम कैपिटल लेटर ओ से डिनोट करते हैं, कैपिटल लेटर ये डिनोट किया जाता है, denoted as capital letter O, ये याद रहे, ये कैपिटल लेटर ओ से डिनोट किया जाता है। सभी एलिमेंट्स इसके जीरो होते हैं नल मैट्रिक्स के। डायगोनल मैट्रिक्स, डायगोनल मैट्रिक्स होने के लिए सबसे पहले तो उसको स्क्वायर मैट्रिक्स होना जरूरी है। It should be square matrix, मतलब उसकी कंडीशन है कि वो स्क्वायर मैट्रिक्स होनी चाहिए। पहली चीज स्क्वायर मैट्रिक्स वो होने चाहिए। अच्छा, अब इसमें मैं एक एग्जांपल के तौर पे एक मैट्रिक्स लेता हूं जिसके एलिमेंट्स हैं वन जीरो जीरो टू। इसमें ये जो है ये डायगोनल कहलाएगा। एक और लेता हूं मैं, देखना एक बार, ये लिया मैंने one zero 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 minus two zero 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 से थ्री।
इसमें ये डायगोनल कहलाएगा। अब आप सोच रहे हो कि ये क्यों नहीं लिया, ये इसलिए नहीं लिया, आप एक चीज ध्यान से देखना, अगर ये कोई मैट्रिक्स आपकी ए है और ये आपकी कोई मैट्रिक्स बी है, इस मैट्रिक्स के एलिमेंट्स हैं ए आई जे, तो ये जो एलिमेंट है ये हमारा क्या है ए वन वन और ये हमारा क्या है ए टू टू। इसी तरह से ये देखिए आप, ये है आपका बी वन वन, ये हमारा है बी टू टू और ये हमारा है बी थ्री थ्री। मतलब डायगोनल एलिमेंट्स क्या होते हैं जिसमें ये आई जे ये बराबर होने चाहिए, वही डायगोनल्स कहलाते हैं, डायगोनल एलिमेंट्स वही कहलाते हैं। समझ में आई बात की नहीं? यहाँ पर आप देख सकते हो, अब ये इसलिए नहीं कहलाएगा डायगोनल एलिमेंट्स क्योंकि देखिए यहाँ ये वन टू है और यहाँ टू वन है, तो ये सेम नहीं है। तो इन्होंने ये रूल बनाया हुआ है कि डायगोनल एलिमेंट्स केवल वही होंगे जहां पर आपके आई जे इक्वल हों, ये याद रहे। अब बात करते हैं scalar matrix. Scalar matrix again वो डायगोनल मैट्रिक्स होनी चाहिए, सबसे पहली बात तो ये है। अब डायगोनल मैट्रिक्स होनी चाहिए तो उसके जो एलिमेंट्स हैं डायगोनल्स के, जैसे कि टू, ये कोई मैट्रिक्स है, तो आप यहाँ देख सकते हैं जो डायगोनल एलिमेंट्स हैं वो सेम है, टू एंड टू। एक और एग्जांपल लेता हूं, कोई बी मैट्रिक्स ले लेते हैं, से three zero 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 three zero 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 three, तो यहां भी आप देख सकते हैं डायगोनल एलिमेंट्स सेम है। ऐसी मैट्रिक्स को हम स्केलर मैट्रिक्स कहते हैं, जिसमें आपके जो नॉन डायगोनल एलिमेंट्स हैं वो सभी तो हैं जीरो, और ये जो आपके डायगोनल एलिमेंट्स हैं वो सभी सेम है, किसी स्केलर वैल्यू के इक्वल है। समझ गए? सेवेंथ टाइप आइडेंटिटी मैट्रिक्स, इसको हम यूनिट मैट्रिक्स भी कहते हैं। यूनिट मैट्रिक्स, सबसे पहली बात कि वो स्केलर मैट्रिक्स होनी चाहिए और स्केलर वैल्यू उसकी वन होनी चाहिए, वन ही होनी चाहिए। तो फॉर एग्जांपल मैं आपके सामने कुछ मैट्रिक्स बनाता हूं। एक तो मैंने ये वन बनाई और एक मैंने ये वन जीरो जीरो वन बनाई और एक मैंने ये बनाई है one zero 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 one zero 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 one.
ये वन बाय वन ऑर्डर की आइडेंटिटी मैट्रिक्स है, ये टू बाय टू ऑर्डर की आइडेंटिटी मैट्रिक्स है और ये थ्री बाय थ्री ऑर्डर की आइडेंटिटी मैट्रिक्स है। ये जो आइडेंटिटी मैट्रिक्स है इसको कैपिटल I से डिनोट किया जाता है और स्पेसिफाई करने के लिए ऑर्डर क्या है तो यहाँ I one लिख देते हैं, वन का मतलब वन बाय वन, और आई टू लिख देते हैं यानी कि टू बाय टू ऑर्डर, और I three लिख देते हैं यानी कि थ्री बाय थ्री ऑर्डर। और अगर ऑर्डर स्पेसिफाई अगर नहीं किया तो केवल आई से भी बोल सकते हैं, कैपिटल I से इसको डिनोट किया जाता है, कैपिटल I से, ठीक है।